ये क्रांती बाबा साहब की है, ये क्रांती जो बच्चे जैभीन कर रहे हैं, ये आज की क्रांती नहीं है, ये क्रांती हमारी नसों में दोड़ रहे हैं, वो बाबा साहब के फून की क्रांती है, वही बाबा साहब ने आप से कहा था कि लिख देना तुम देश की हुखमरान क करके यह जितना भी आप लोगों ने ताम जाम लगा के रखा हुआ है उपने घर पे इसको उतार करके केवाल इतना लिखवा दोगे अपने घरों की दिवारों पे कि हम बहुजन इस देश की शाषक कौमे हैं हमको इस देश पर राज करना है तो यह निशित मानिया है कि 2019 नही आपका बच्चा राजा बनने के लिए जलूर परियास करेगा वो राज दिल पूछेगा कि पापा इसका क्या मतलब है इसका क्या मतलब है तब आप उसको बताओगे कि सिक्षा का मतलब नौकरी पाना नहीं है सिक्षा का मतलब डाक्टर इंजिनियर प्रोफेसर बनना नही जिए का मतलव अपने हग अधिकार को जानकर के उस हग अधिकार की सुरक्षा के लिए संसत की करफ बढ़ना है तो मेरे प्यारे बच्चो जो बाबा साब का नीला ड्रेस है ना ये पर अपनोंदु उन्हेट नियुक्त है नहीं रे मे influ aqua 2 कमटी जारे हिसło प्लकायरती दिजिए यी मुथी जाती है यह मूर्थी जवल बावासाब की तोड़ी जाती है क्योंकि बावासाब की मूर्थी को सम्मान दिलाती तुम भी साफ़टरा कपड़ा पहनके रहों। कि उठू, उठू उठके, संभीधान को पढ़ करके इस संभीधान की रक्षा करने का रास्ता जाता है संसक्र की ओ उठो, उठके संसद के उपर कंजा करो यह उँगली इशारा करती है संसक्र की ओ संसत के उपर कपजा करना है इसी वजह से बाबा साब की उंघ्या तोड़ी जाती है तो सोच ये कि इनको पुतले ढराते हैं जिनको बाबा साब मरने के बाद दराते हैं तो कितने खतरनाक बाबा साथ की संदाने हम लोग हैं, हम जब जीते जी तो कम से कम इन लोगों को डराई सकते हैं ना, जीते जी तो डराई सकते हैं ना, तो वो जीते जी आप दोलत, बैंक बैलेंस पैसा से नहीं डरा सकते हो, वो जीते जी आप डरा सकते हो अपने बच्चो अपने लिए गय थे, अपने लिए गय थे बुद्ध की शरण में, आपके और हमारे लिए गय थे, क्यों? क्योंकि बाबा सहाब इस बात को समझ गय थे, कि इतना बड़ा सम्विधान लिखने के बाद भी, बाबा सहाब को क्या बोला जाता है? क्या बोला जाता है अरे वो तो एक अच्छूत था एक महार था ऐसी तो बोते हैं अभी वो हमारे से पहले उनरेश ये क्या नाम था हुंका वो बोल रहे थे सुद्रों की देवी अरे बाप रे बाप कम से कम अपने महापुरुशों को शुद्रों तक मत सीमित रखो यार वो उत्तर परदेश की चार-चार बार मुख्य मंत्री रह चुकी है वो बहुजनों की नहीं वो सरुजनों की नहता है यार उसको केवल शुद्रों तक सीमित कर दोगे तो कहां तक चलेगा यार अपना ज्यान सुदार लो इतने बड़े मंच पया करके बोलने से पहले ये मेरे